हेलो स्टूडेंट्स, मैं आनंद सर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sci Fi Study में। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग कक्षा 9 Heron's ka Sutra का प्रश्नावली 12.2 हल करने वाले हैं। पिछली वीडियो में स्टूडेंट्स प्रश्न नंबर 2 तक पूरा कंप्लीट कर चुके थे। स्टूडेंट्स, अगर पीछे की वीडियो आप नहीं देखे हुए हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से पीछे की वीडियो देख सकते हैं। और स्टूडेंट्स, अगर आप चैनल पे नए हैं और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सभी चीजें लगातार आपको चैप्टर वाइज बिल्कुल आसान भाषा में मिल रही हैं। वीडियो को स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। प्रश्न नंबर 3 है, राधा ने एक रंगीन कागज से एक हवाई जहाज का चित्र बनाया जैसा कि आकृति में दिखाया गया है। प्रयोग किए गए कागज का कुल क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, और यहाँ पे चित्र हमने पहले ही बना लिया है ताकि वीडियो आपका लंबा न हो। ठीक है, अब इस कागज का कुल क्षेत्रफल ज्ञात करना, और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि भाग 1 है, भाग 2, भाग 3, भाग 4, भाग 5। ठीक है, 5 भाग में इस कागज का यूज किया गया है। अब इन सभी भागों का क्षेत्रफल हम अलग-अलग निकाल कर और जोड़ देंगे तो हमें इस कागज का कुल क्षेत्रफल हमें ज्ञात हो जाएगा। ठीक है, तो अब देखिए भाग 1 के लिए हम यूज कर रहे हैं, यहां पे लिखेंगे भाग 1 के लिए, भाग 1 के लिए। अब देखिए भाग 1 के लिए, तो देखिए यह भाग 1 यह एक त्रिभुज बन रहा है, यहाँ पे एक साइड 5 है तो दूसरी भी 5 होगी, और यह कितना होगा, 1 होगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए यहां से यहां तक की दूरी 1 दिया हुआ है तो यहां भी 1 ही होगा। तो यहाँ पे हम मान लेंगे कि ए बराबर 5 सेंटीमीटर, बी बराबर 5 सेंटीमीटर और सी बराबर 1 सेंटीमीटर। आप ए बी सी किसी भी साइड को मान सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं ए बराबर 5 सेंटीमीटर, बी बराबर 5 सेंटीमीटर और सी बराबर 1 सेंटीमीटर। ठीक है स्टूडेंट्स, अब यहां से हम लोग यस का मान निकाल लेंगे। तो यस का फार्मूला क्या होता है, अर्ध परिमाप निकाल लेंगे, यस बराबर A plus B plus C by two. तो यहां पे निकाल लेंगे यस बराबर ए का मान 5, बी का मान 5 और सी का मान 1 बटे में 2 जोड़ देंगे, 5 5 10 1 11 और बटे में 2 भाग दे देंगे तो यह क्या हो जाएगा, 5.5 सेंटीमीटर। यह तो यस का मान आ गया। अब भाग 1 का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। ठीक है, तो यहां पे देखिए फर्स्ट भाग का क्षेत्रफल, फर्स्ट भाग का क्षेत्रफल Heron's का फार्मूला लगाएंगे। क्या होता है, करड़ी में S, S minus A, S minus B, S minus C. यहाँ पे डायरेक्ट हम मान रखते हैं स्टूडेंट्स। उम्मीद करते हैं कि फार्मूला आपको लर्न हो गया होगा। तो यस का मान क्या है, पांच दशमलव पांच, ठीक है, गुणे यस माइनस ए, तो पांच दशमलव पांच में से पांच जाएगा तो क्या हो जाएगा, जीरो दशमलव पांच। यस माइनस बी, पांच दशमलव पांच में से पांच जाएगा जीरो दशमलव पांच। यस माइनस सी, तो पांच दशमलव चार में से एक जाएगा तो क्या हो जाएगा, चार दशमलव पांच। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यहां तक बिल्कुल आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहां से क्या करना है। अब यहां से प्रत्येक को हमें इसका फैक्टर करना है और जिसका जोड़ा बन जाएगा वह संख्या करड़ी से क्या हो जाएगी, बाहर हो जाएगी। तो देखिए 5.5 को हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, ग्यारह दशमलव ग्यारह गुणे जीरो पॉइंट फाइव। अब गुणा करेंगे तो पांच दशमलव पांच आ जाएगा। यहाँ पे देखिए यह पांच दशमलव पांच ही है, इसका फैक्टर नहीं होगा। यहाँ पे भी पांच दशमलव पांच, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं नौ और गुणे जीरो दशमलव पांच, गुणा करने पर चार दशमलव पांच आ जाएगा। अब यहाँ पे जो संख्या करड़ी से बाहर निकलेगी उसको बाहर कर लेंगे। यहाँ पे देखिए इसका जोड़ा बन रहा है, चार दशमलव पांच का जोड़ा जोड़ा बन रहा है, तो यहाँ पे क्या कर लेंगे, चार दशमलव पांच बाहर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए फिर इसका जोड़ा बन रहा है, यहाँ पे चार दशमलव पांच, यहाँ पे सॉरी चार दशमलव नहीं जीरो दशमलव पांच, माफी चाहेंगे, जीरो दशमलव पांच, यहाँ पे जीरो दशमलव पांच उसका जोड़ा बन रहा है तो वह करड़ी से बाहर। यहाँ पे जीरो दशमलव पांच और यहाँ पे जीरो दशमलव पांच इसका भी जोड़ा बन रहा है तो यह भी बाहर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए नौ का वर्गमूल क्या होता है, तीन होता है, ठीक है। अब यहाँ पे करड़ी में ग्यारह, अब इसको हल कर लेंगे। तो देखिए हल करेंगे तो क्या हो जाएगा, यह पांच पचे पच्चीस, ठीक है, पांच पचे पच्चीस, पच्चीस तिया पचहत्तर, और दो स्थान पे पॉइंट लग जाएगा, यानी जीरो पॉइंट सात पांच। करड़ी में ग्यारह एक पूर्ण संख्या नहीं है और इसका वर्गमूल लेंगे तो दशमलव में आएगा, ठीक है। इसका वर्गमूल लेंगे तो क्या होगा, दशमलव में आएगा, यानी क्या हो जाएगा आपका तीन दशमलव तीन एक, ठीक है। इन दोनों का जब गुणा करेंगे स्टूडेंट्स, इन दोनों संख्याओं का आप गुणा करके चेक कर सकते हैं, इन दोनों संख्याओं का गुणा करेंगे तो आएगा two point four eight two five, ठीक है, अब देखिए, अब हमें लगभग में जो मान लेना है वह लगभग में लेना है। देखिए दो, दो दशमलव चार, अब उसके आगे की संख्या पॉइंट फाइव से अधिक है तो हम क्या करेंगे, एक इसमें बढ़ा देंगे, यानी यह क्या हो जाएगा यहाँ पे दो दशमलव पांच वर्ग सेंटीमीटर या सेंटीमीटर स्क्वायर, यह लगभग में है। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए आपको क्या करना है, यहां से यह भाग एक का क्षेत्रफल आ गया। अब भाग दो के लिए देखते हैं, तो भाग दो देखिए, भाग दो जो है एक आयत का आकार है। यहां से देखिए, यहां से यहां तक भाग दो एक आयत का आकार है जिसकी लंबाई छह दशमलव पांच और चौड़ाई एक, एक है। तो यहाँ पे अब भाग दो का क्षेत्रफल निकालेंगे, तो यहाँ पे सेकेंड भाग का क्षेत्रफल, भाग का क्षेत्रफल, और आप जानते हैं कि जो आयत होता है उसका क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई होती है, तो छह दशमलव पांच और गुणे एक, ठीक है, लंबाई यह है छह दशमलव पांच और चौड़ाई एक है, तो यह क्या हो जाएगा छह दशमलव पांच वर्ग सेंटीमीटर या सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे तीसरे भाग का क्षेत्रफल। तो यहाँ पे देखिए तीसरा भाग यहाँ पे है, ठीक है, जो कि एक समलंब का आकार है और उससे रिलेटेड अब देखिए चित्र क्या बनेगा, पहले ही हमने बना लिया ताकि वीडियो बहुत लंबा न हो। ठीक है, यह जो तीसरा भाग है एक समलंब का आकार है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि ए बी सी डी एक समलंब है। ठीक है, ए बी सी डी यह जो तीसरा भाग है एक समलंब के आकार का बन रहा है। अब देखिए इसका जब समलंब का हम क्षेत्रफल निकालेंगे तो हम ए बी के समांतर, ठीक है, डी से हम एक लाइन खींच रहे हैं जो बी सी को ई पर काट रही है। अब यहां पे जब यह लाइन हम खींचे तो हम देख रहे हैं कि यहां से डी ई सी एक समबाहु त्रिभुज बन रहा है। यहां से डी ई सी क्या बन रहा है, एक समबाहु त्रिभुज बन रहा है। तो हम क्या करेंगे, अब डी ई सी का क्षेत्रफल निकाल लेंगे और यहां पे फिर अब यह क्या बन जाएगा, A B, A B E D, ठीक है, यह एक समांतर चतुर्भुज बन जाएगा। समांतर चतुर्भुज का निकाल लेंगे और दोनों को जोड़ देंगे, ठीक है, तो हमें, हमें प्राप्त हो जाएगा ए बी सी डी का क्षेत्रफल हमें प्राप्त हो जाएगा। तो अब भाग थ्री के लिए हम लोग देखेंगे, यहां पे लिख लेंगे भाग थ्री के लिए, भाग थ्री के लिए, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि यह चित्र आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। ठीक है, हमने क्या किया, यह आपका एक समलंब है, समलंब चतुर्भुज है। समलंब चतुर्भुज में हमने ए बी के समांतर यहाँ पे एक लाइन खींचा डीई। अब जब डीई लाइन खींचा तो हम देखते हैं कि डीईसी एक समबाहु त्रिभुज बन गया। अब समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे और फिर उसके बाद हम ए बी ई डी इसका क्षेत्रफल निकालेंगे एक समांतर चतुर्भुज का, और दोनों को जोड़ देंगे तो हमें समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल हो जाएगा। तो भाग तीन के लिए देखिए क्या करेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे डीईसी क्या है, एक समबाहु त्रिभुज है, तो इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज DEC का क्षेत्रफल बराबर क्या फार्मूला होता है, करड़ी में तीन बटे चार और भुजा स्क्वायर। यहाँ पे भुजाएं देखिए, आपका यह भुजा देखिए वन है, ठीक है, यहाँ पे देखिए यह भुजा वन, यह भी वन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे यह पूरा टू है, यहां से यहां तक टू है, लेकिन जब यह ऊपर वाली साइड यहाँ पे देखिए यह वन है, यानी यह वन है तो नीचे वाला भी वन होगा। यह जब ऊपर वाला वन है तो नीचे वाला भी वन होगा, क्योंकि समांतर चतुर्भुज की जो सम्मुख भुजाएं होती हैं बराबर होती हैं। अब जब यह वन हो गया और पूरा टू है तो यह साइड क्या होगी, यह भी वन होगी, ठीक है। तो यहाँ पे अब भुजा का स्क्वायर, भुजा का मान एक है, एक का स्क्वायर एक ही होगा। यहाँ पे डीईसी का क्षेत्रफल क्या हो गया, करड़ी में तीन बटे चार, ठीक है, करड़ी में तीन बटे बटे चार वर्ग सेंटीमीटर यानी सेंटीमीटर का स्क्वायर, ठीक है, यह डीईसी का क्षेत्रफल हो गया। अब देखिए हमें ABED, हमें इसका क्षेत्रफल निकालना है जो कि एक समांतर चतुर्भुज है। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है आधार गुणे ऊंचाई। तो आधार तो हमें पता है लेकिन ऊंचाई नहीं पता है स्टूडेंट्स। तो ऊंचाई नहीं पता है तो देखिए यहां से यहां तक की जो ऊंचाई होगी, यहां से लेकर यहां तक की, अगर यहां से हम एक लाइन ड्रॉ कर लें तो जो इसकी ऊंचाई होगी वही यहां से यहां तक की भी होगी। तो यहाँ पे इसीलिए हमने यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लिया है जो कि यहाँ पे राइट एंगल बना रहा है, समकोण त्रिभुज बना रहा है, और यही ऊंचाई निकाल लेंगे तो वह इसके लिए भी ऊंचाई का कार्य करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऊंचाई जब निकालेंगे तो हम अभी डीईसी का हम क्षेत्रफल निकाले हैं और यह एक समकोण त्रिभुज हो गया, तो समकोण त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा वह डीईसी के क्षेत्रफल के बराबर होगा। समकोण त्रिभुज के क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई। तो एक बटे दो क्या होता है, आधार और गुणे ऊंचाई, ऊंचाई यहाँ पे क्या है, यच है, बराबर किसके बराबर हो जाएगा, करड़ी में तीन बटे चार के, करड़ी में तीन बटे चार, क्योंकि इस त्रिभुज का क्षेत्रफल अभी हम निकाले हैं तो यहाँ पे हमें ऊंचाई निकालना है, यह समकोण त्रिभुज बन गया तो इसका क्षेत्रफल पूरे के, जो डीईसी का क्षेत्रफल है उसके बराबर हो जाएगा। हमें यच का मान चाहिए, यहाँ पे आधार आप देख रहे हैं एक है तो यहाँ पे हम एक रख देंगे, ठीक है। यच का मान निकालेंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा, करड़ी में तीन बटे चार, ठीक है, तिरछा गुणा कर देंगे तो यह क्या हो जाएगा, दो। यहाँ पे मान एक रखेंगे, गुणा करेंगे तो एक बटे दो ही आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दो से कट कर देंगे, दो दूनी चार, तो यच बराबर क्या हो जाएगा, करड़ी में तीन बटे में टू सेंटीमीटर। यह आपकी ऊंचाई आ गई। अब हम लोग ABED समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो अब यहां पे निकालेंगे समांतर समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, आधार गुणे ऊंचाई। आधार और ऊंचाई यहाँ पे क्या है, एच, तो आधार गुणे ऊंचाई। अब आधार देखिए, आधार क्या है, एक है, यहाँ पे आधार देख रहे हैं एक है, और ऊंचाई करड़ी में तीन बटे दो, तो यहाँ पे एक गुणे करड़ी में तीन बटे दो गुणा कर लेंगे तो क्या हो गया, करड़ी में तीन बटे दो सेंटीमीटर स्क्वायर या वर्ग सेंटीमीटर। अब देखिए भाग थ्री जो कि एक समलंब चतुर्भुज है उसका क्षेत्रफल क्या होगा उसको देख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल या भाग तीन का लिख लेंगे, थर्ड भाग का क्षेत्रफल, थर्ड भाग का क्षेत्रफल बराबर, देखिए थर्ड भाग का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, डीईसी का क्षेत्रफल प्लस समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल। तो डीईसी का क्षेत्रफल कितना आया है, करड़ी में तीन बटे में चार प्लस करड़ी में तीन बटे में दो, इन दोनों को जोड़ देंगे तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे एलसीएम क्या होगा, चार होगा, और चार एक कम चार करड़ी में तीन और दो दूनी चार, तो दो यहाँ पे करड़ी में तीन है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जब यह जोड़ेंगे तो यहाँ पे करड़ी में तीन, यहाँ पे दो करड़ी में तीन, करड़ी में तीन कॉमन ले लेंगे तो दो प्लस एक तीन, तीन करड़ी में तीन हो जाएगा। तो यह क्या हो जाएगा, आप एलसीएम लेकर जोड़ सकते हैं, तीन करड़ी में तीन बटे में चार, ठीक है। अब यहां से करड़ी में तीन का हम मान रख देंगे, तो करड़ी में तीन का मान रखेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन गुणे एक दशमलव सात तीन दो मान होता है बटे में चार, ठीक है। अब इसका जब हम गुणा करेंगे स्टूडेंट्स तो यह हमें प्राप्त होगा, देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीन दूनी छह, ठीक है, तीन दूनी छह, तीन तीरी के नौ, तीन सत्ते इक्कीस, तीन एक कम तीन और दो पांच, तो यह क्या हो जाएगा पांच दशमलव एक नौ छह, चार से भाग दे देंगे इसमें तो यह आएगा वन पॉइंट टू नाइन, आगे ऐसे नाइन नाइन आएगा, ठीक है। लेकिन हम इसको लगभग में लेंगे तो यह हमारा मान क्या हो जाएगा लगभग में, यह जो है देखिए दशमलव के बाद ऐसे रिपीट हो रहा है, यहाँ पे नाइन नाइन ऐसे आगे और भी आएगा, तो यह रिपीट हो रहा है, तो हम यहाँ पे जो संख्या है उसमें एक जोड़ देंगे, यानी इसको हम लगभग में ले लेंगे एक दशमलव तीन, ठीक है, वर्ग सेंटीमीटर। यह थर्ड भाग का क्षेत्रफल हो गया। अब एक बार चित्र में देखते हैं। अब देखिए थर्ड भाग का जब क्षेत्रफल हमें प्राप्त हो गया तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि थर्ड यहाँ पे जो फोर्थ भाग और फिफ्थ भाग, यह दोनों क्षेत्रफल आपस में बराबर होगा, ठीक है ना, क्योंकि साइड देखिए यह छह है और यहाँ पे एक दशमलव पांच है, तो इधर भी छह होगा और यह एक दशमलव पांच होगा, तो थर्ड और फोर, फोर्थ और फिफ्थ भाग का जो क्षेत्रफल होगा वो आपस में क्या होगा, बराबर होगा। तो यहां से हम एक भाग का किसी एक का निकाल लेंगे तो हमें दोनों का हो जाएगा। तो यहां पे लिखेंगे फोर्थ भाग का क्षेत्रफल बराबर, ठीक है, फोर्थ भाग का क्षेत्रफल बराबर, देखिए क्या होता है, एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई, तो एक बटे दो, और यहाँ पे जो आधार है, देखिए आधार क्या है, छह है, यहाँ पे देख लीजिए एक बार चित्र में, आधार छह है और ऊंचाई एक दशमलव पांच है, तो उसी का यूज करेंगे वहां पे। देख लीजिए यहाँ पे एक बटे दो गुणे छह और गुणे एक दशमलव पांच, भाग दे देंगे तो दो तिहाई छह, कट कट हो जाएगा, और पंद्रह का तीन में गुणा पंद्रह तिहा पैंतालीस, एक स्थान पे दशमलव है तो दशमलव लगा देंगे, तो चार दशमलव पांच वर्ग सेंटीमीटर। अब भाग तीन और भाग चार और भाग पांच का क्षेत्रफल एक समान है, तो यहां पे लिख लेंगे, जब चार का क्षेत्रफल हो गया तो यहीं यहीं से लिख लेंगे भाग पांच का क्षेत्रफल बराबर का यही हो जाएगा, क्योंकि दोनों क्षेत्रफल समान है, चार दशमलव पांच सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए कुल कागज का क्षेत्रफल प्रश्न में पूछा हुआ है, तो सभी क्षेत्रफलों को हम जोड़ देंगे। तो यहां पे लिखेंगे कुल कागज का क्षेत्रफल, ठीक है, कुल कागज का क्षेत्रफल, तो सभी को जोड़ देंगे। तो देखिए पहले भाग का कितना आया था, भाग फर्स्ट का अगर क्षेत्रफल की बात करें तो वह दो दशमलव पांच आया था, तो दो दशमलव पांच प्लस सेकेंड भाग का जो क्षेत्रफल था छह दशमलव पांच प्लस थर्ड भाग का जो क्षेत्रफल था, थर्ड भाग का क्षेत्रफल आपका एक दशमलव तीन और फोर्थ और फिफ्थ दोनों समान है तो चार दशमलव पांच और प्लस चार दशमलव पांच, इन सभी को जोड़ देंगे स्टूडेंट्स। ठीक है, यहाँ पे जब सभी को जोड़ेंगे तो यह हमें प्राप्त हो रहा है नौ दशमलव तीन, उन्नीस दशमलव तीन, नौ दशमलव तीन नहीं, उन्नीस दशमलव तीन, और यह वर्ग सेंटीमीटर यानी सेंटीमीटर का स्क्वायर, और यह जो मान होगा वह लगभग में होगा, क्योंकि हमने यहाँ पे सभी वैल्यू लगभग में लिया हुआ है, ठीक है ना, तो यह लगभग में होगा। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स कि यहां तक बिल्कुल आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अगले प्रश्न को देखते हैं स्टूडेंट्स।
अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर चार है, एक त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज का एक ही आधार और क्षेत्रफल भी एक ही है। यदि त्रिभुज की भुजाएं 26 सेंटीमीटर, 28 सेंटीमीटर और 30 सेंटीमीटर हैं तथा समांतर चतुर्भुज 28 सेंटीमीटर के आधार पर स्थित है तो उसकी संगत ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे देखिए चित्र हमने पहले ही बना लिया है ताकि वीडियो में चित्र बनाने से वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग निकालेंगे ए बी सी का क्षेत्रफल, ठीक है। ए बी सी का क्षेत्रफल निकालेंगे जिसकी तीनों साइडें यहाँ पे दी गई हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी के लिए, त्रिभुज ए, त्रिभुज ए बी सी के लिए, त्रिभुज ए बी सी के लिए आप देख रहे हैं ए बराबर 26, बी बराबर, बी बराबर 28 और सी बराबर 30, ठीक है। आप ए बी सी किसी को भी मान सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ए बराबर हमने ले लिया 26 सेंटीमीटर, बी बराबर 28 सेंटीमीटर और सी बराबर, सी बराबर 30 सेंटीमीटर, सी बराबर 30 सेंटीमीटर, ठीक है। अब यहां से हम लोग यस का मान निकालेंगे। तो यस के मान के लिए क्या होता है, यस बराबर A plus B plus C by two. तो यहां पे क्या हो जाएगा, 26 प्लस 28 प्लस 30 बटे में 2, ठीक है। इन तीनों को जोड़ देंगे तो क्या होगा, देखिए यहाँ पे आठ छह चौदह चार, ठीक है, तीन दो पांच दो सात, सात एक आठ, चौरासी बटे में दो, दो से भाग दे देंगे तो यस का मान हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, यस बराबर हमें दो चौके आठ और दो दूनी चार, बयालीस सेंटीमीटर हमें प्राप्त हो जाएगा यस का मान। अब त्रिभुज एबीसी का हम क्षेत्रफल निकाल लेंगे यहां से, ठीक है। तो यहां से देखिए त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल बराबर हीरोन्स के फार्मूला से S, S minus A, S minus B, S minus C. S का मान बयालीस गुणे यस माइनस ए, तो यस माइनस ए जब यहां से करेंगे तो देखिए बयालीस में से छब्बीस गया तो क्या हो जाएगा सोलह। यस माइनस बी तो बयालीस में से अट्ठाईस गया तो क्या हो जाएगा आपका चौदह, ठीक है। और यस माइनस सी बयालीस में से तीस गया तो बारह। उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे स्टूडेंट्स। अब देखिए इसका हम लोग फैक्टर कर देंगे, ठीक है, यहां पे इसका फैक्टर हम लोग कर देंगे। तो यहां पे देखिए बयालीस को हम क्या लिख सकते हैं, सात गुणे तीन, सात तरीके इक्कीस और इक्कीस दूनी बयालीस। सोलह का फैक्टर नहीं करते हैं क्योंकि सोलह पूर्ण वर्ग संख्या है, इसका आसानी से हमें गुणनखंड यहाँ पे आसानी से इसका हमें वर्गमूल मिल जाएगा। ठीक है, तो गुणनखंड करने की जरूरत नहीं है। चौदह को हम लोग क्या लिख सकते हैं, दो गुणे सात और बारह को दो दूनी चार तिहाई बारह। अब यहाँ पे जो संख्या जिसका जोड़ा बन जाएगा वह करड़ी से बाहर हो जाएगा। यहाँ पे सात है, यहाँ पे सात है, सात करड़ी से बाहर हो गया। यहाँ पे तीन है, यहाँ पे तीन है, तीन भी बाहर हो गया। यहाँ पे टू, यहाँ पे टू, तो एक टू बाहर हुआ, यहाँ पे, यहाँ पे टू, तो अभी बाहर हो गया। यहाँ सोलह का वर्गमूल चार हो गया। इन सबका गुणा कर लेंगे तो चार दूनी आठ, आठ तरीके चौबीस, चौबीस तिया बहत्तर और बहत्तर सते आपका हो जाएगा सात, बहत्तर सते आपका चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस सते, ठीक है, अड़तालीस सते तो सात आठ, सात आठ छप्पन, पांच हासिल, ठीक है, सात चौक अट्ठाईस और पांच तैंतीस, तो यहाँ पे हो जाएगा तीन सौ छत्तीस वर्ग सेंटीमीटर, यानी सेंटीमीटर का स्क्वायर। और प्रश्न में आपको दिया हुआ है, देखिए समांतर यहाँ पे दिया हुआ है एक त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज का एक ही आधार और क्षेत्रफल भी एक ही है। तो यहाँ पे जो त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल होगा, ठीक है, वह समांतर चतुर्भुज ए सी डी ई के क्षेत्रफल के बराबर होगा। तो यहाँ पे वही चीज लिखेंगे। अब देखिए यहाँ से हम यहाँ से लिखेंगे समांतर चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज ए सी डी ई का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर तीन सौ छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, तीन सौ छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर जो कि दिया हुआ है, प्रश्न में दिया हुआ है, आप यहाँ पे रीजन में लिख सकते हैं दिया है, दिया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जब यह आ गया तो यहां से देखिए समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है वह फार्मूला होता है उसका आधार गुणे ऊंचाई, ऊंचाई में यहाँ पे अपने प्रश्न में क्या लिया हुआ है एच, तो आधार गुणे ऊंचाई बराबर तीन सौ छत्तीस। और प्रश्न में आपको यह भी दिया हुआ है समांतर चतुर्भुज का जो आधार है अट्ठाईस सेंटीमीटर के आधार पर स्थित है, तो यहां से आधार क्या हो जाएगा अट्ठाईस हो जाएगा। एच का मान निकालना है तो अट्ठाईस कहां चला जाएगा, बटे में चला जाएगा, तो एच बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा तीन सौ छत्तीस बटे में अट्ठाईस, भाग दे देंगे यहां से, यहां से जब भाग देंगे तो अट्ठाईस से कम अट्ठाईस, ठीक है, तैंतीस में से अट्ठाईस जाएगा तो क्या हो जाएगा पांच, और ये अच्छा छप्पन अट्ठाईस दूनी छप्पन, तो एच का मान क्या आ जाएगा बारह सेंटीमीटर, एच का मान 12 सेंटीमीटर और यही हमें ज्ञात करना था। तो उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स की यहाँ तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे, यही आपका आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर पांच है, एक समचतुर्भुजाकार घास के खेत में 18 गायों के चरने के लिए घास है। यदि इस समचतुर्भुज की प्रत्येक भुजा 30 मीटर है और बड़ा विकर्ण 48 मीटर है तो प्रत्येक गाय को चरने के लिए इस घास के खेत का कितना क्षेत्रफल प्राप्त होगा। तो यहाँ पे एक हमने समचतुर्भुजाकार समचतुर्भुजाकार जो है घास का एक क्षेत्र यहाँ पे बनाया, जैसा कि प्रश्न में दिया हुआ है उसके हिसाब से हमने सारी साइडों को यहाँ पे लिख दिया। अब यहाँ पे देखिए एबीसी का क्षेत्रफल हम निकाल रहे हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज एबीसी के लिए, त्रिभुज ए बी सी के लिए। अब देखिए त्रिभुज एबीसी के लिए हमें प्रत्येक साइड दिया हुआ है, तो यहाँ पे हम मान लेते हैं ए बराबर 30 मीटर, ए ए बराबर 30 मीटर, बी बराबर 30 मीटर, सी बराबर 48 मीटर। ठीक है, अब यहां से यस का मान निकालेंगे तो यस बराबर क्या हो जाएगा, अर्ध परिमाप 30 प्लस 30 प्लस 48, A plus B plus C by two formula होता है, तो 30 प्लस 30 प्लस 48 बटे में 2, यहां से जोड़ लेंगे तो यह क्या हो जाएगा 8 और 4 3 7 3 10, 108 बटे में 2। ठीक है, अब इसको भाग देंगे तो यस का मान हमें प्राप्त हो जाएगा। तो यस बराबर क्या हो जाएगा, दो पचे दस और दो चौके आठ, चौवन हो जाएगा। ठीक है, चौवन और यह किसमें होगा, मीटर में। ठीक है, यस का मान आ गया। अब त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल यहां से निकाल लेंगे, तो यहां से त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर S S minus A, S minus B, S minus C, तो चौवन यस माइनस ए, तो चौवन में से तीस जाएगा तो क्या हो जाएगा चौबीस, यस माइनस बी तो तीस में से चौवन में से तीस जाएगा तो चौबीस, यस माइनस सी चौवन में से अड़तालीस जाएगा तो क्या हो जाएगा आपका छह हो जाएगा। ठीक है, अब यहां से इसका गुणनखंड कर लेंगे, यहां से फैक्टर कर लेंगे और जो संख्या जिसका जोड़ा बन जाएगा उसको करड़ी से बाहर कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए चौवन को हम क्या लिख सकते हैं, ऐसे संख्या में लिखें जिसका वर्गमूल आसानी से प्राप्त हो जाए। तो चौवन को हम लिख सकते हैं नौ गुणे छह, क्योंकि नौ एक पूर्ण वर्ग संख्या है, इसका वर्गमूल हम आसानी से निकाल सकते हैं। चौबीस को क्या लिख सकते हैं, छह गुणे चार। ठीक है, यहाँ पे भी छह गुणे चार और यहाँ पे छह। यहाँ पे देखिए नौ का वर्गमूल क्या हो जाएगा तीन, यहाँ पे छह का जोड़ा बना तो एक छह बार, यहाँ पे दो का वर्गमूल, चार का वर्गमूल दो, यहाँ पे देखिए छह का वर्गमूल, यहाँ पे छह का जोड़ा बन गया तो छह बार और चार का दो। अब यहाँ पे गुणा कर लेंगे, छह दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस तिया बहत्तर और बहत्तर छक्का, छह दूनी बारह दो और छह सते बयालीस एक तिरालीस, चार सौ बत्तीस, ठीक है, चार सौ बत्तीस मीटर स्क्वायर, ठीक है, यह एबीसी का क्षेत्रफल हो गया। अब देखिए दोनों त्रिभुज जो है आपस में यह समचतुर्भुजाकार क्षेत्र है, तो जितना जो जो साइडें इसकी हैं वही साइडें इसकी हैं। तो अगर हम इसके हम समचतुर्भुजाकार क्षेत्रफल की बात करें तो इसमें दो का गुणा कर देंगे तो हमें पूरे का क्षेत्रफल पता चल जाएगा। तो यहाँ पे वही लिखेंगे स्टूडेंट्स, यहाँ पे लिखेंगे समचतुर्भुजाकार, समचतुर्भुजाकार घास का क्षेत्रफल, समचतुर्भुजाकार खेत का क्षेत्रफल, ठीक है ना, खेत का क्षेत्रफल दो गुणे त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल, त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल बराबर दो गुणे चार सौ बत्तीस बराबर आठ सौ चौसठ मीटर स्क्वायर, ठीक है। यह समचतुर्भुजाकार खेत का क्या हो गया, क्षेत्रफल हो गया। अब देखिए टोटल उतने भाग में अट्ठारह गायें चरती हैं और आपसे प्रश्न में पूछ रहा है कि प्रत्येक गाय के चरने के लिए इस खेत का कितना क्षेत्रफल प्राप्त होगा। तो यह टोटल का हो गया अट्ठारह गाय को चरने के लिए। अब हमें एक गाय को चरने के लिए निकालना है तो हम अट्ठारह से क्या कर देंगे, इसमें भाग दे देंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे अतः, अतः प्रत्येक गाय के चरने के लिए क्षेत्रफल, प्रत्येक गाय के लिए चरने के लिए क्षेत्रफल, प्रत्येक गाय के लिए चरने के लिए क्षेत्रफल, चरने के लिए क्षेत्रफल बराबर आठ सौ चौसठ बटे में आठ सौ चौसठ बटे में अट्ठारह भाग दे देंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अट्ठारह चौक बहत्तर, ठीक है। अब यहाँ पे छियासी में से बहत्तर गया तो क्या हो जाएगा, चौदह हो जाएगा, एक सौ चौवालीस, अट्ठारह बटे एक सौ चौवालीस। तो यहाँ पे प्रत्येक गाय को चरने के लिए अड़तालीस वर्ग मीटर एरिया आएगा। उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे स्टूडेंट्स। अगले प्रश्न को देखते हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर छह है। दो विभिन्न रंगों के कपड़ों के दस त्रिभुजाकार टुकड़ों को सीकर एक छाता बनाया गया। प्रत्येक टुकड़े के माप 20 सेंटीमीटर, 50 सेंटीमीटर और 50 सेंटीमीटर है। छाते में प्रत्येक रंग का कितना कपड़ा लगा? यहाँ पे चित्र हमने बनाया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, अगर त्रिभुज के एक टुकड़े का हम पहले क्षेत्रफल निकालेंगे, यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज त्रिभुज के एक टुकड़े के लिए, त्रिभुज के एक टुकड़े के लिए, त्रिभुज के एक टुकड़े के लिए देखिए यहाँ पे एक साइड 20 है, यह साइड 50 दिया हुआ है, और जब यह त्रिभुज का यह साइड 50 है तो यह भी 50 होगा, क्योंकि यह दोनों साइड आपस में क्या है, बराबर है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे यह भी साइड हम 50, यह भी 50 हो जाएगा आपका, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए हम मान लेंगे, हम यहाँ पे ए बराबर 20 सेंटीमीटर, बी बराबर 50 सेंटीमीटर, सी बराबर 50 सेंटीमीटर, ठीक है। अब यहां पे देखिए, यहां से यस का मान निकालेंगे, तो यस बराबर A plus B plus C by two, यानी 20 प्लस 50 प्लस 50 और बटे में 2, जोड़ देंगे तो 120 और बटे में 2 बराबर 60 सेंटीमीटर, यह यस का मान आ गया, ठीक है। अब एक त्रिभुजाकार टुकड़े का क्षेत्रफल निकाल लेंगे, तो यहां पर लिखेंगे एक त्रिभुजाकार टुकड़े का क्षेत्रफल, एक त्रिभुजाकार टुकड़े का क्षेत्रफल, तो क्या होता है फार्मूला, करड़ी में S, S minus A, S minus B, S minus C. तो यस का मान क्या है, 60, ठीक है। यस माइनस ए, तो 60 में से 20 गया तो क्या हो जाएगा, 40। यस माइनस बी, ठीक है, तो 60 में से 50 गया 10, और यस माइनस सी 60 में से 50 गया 10। अब यहां पे देखिए इसका गुणनखंड कर लेंगे, गुणनखंड ऐसे करें कि इसका जोड़ा आसानी से बन जाए और करड़ी से बाहर हो जाए। तो साठ को हम लोग क्या लिख सकते हैं, दस गुणे छह, चालीस को क्या लिख सकते हैं, दस गुणे चार, और यहाँ पे गुणे दस और गुणे दस। यहाँ से देखिए कौन कौन सी संख्या करड़ी के बाहर निकलती है, यहाँ पे दस, यहाँ पे दस, जोड़ा बन जाएगा तो दस। यहाँ पे देखिए यहाँ पे दस, यहाँ पे दस, तो यह भी करड़ी से बाहर, चार का वर्गमूल दो और करड़ी में छह। ठीक है, अब इन सभी का गुणा कर लेंगे। इन सभी का गुणा करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, दस का दस में सौ, सौ का दो में तो दो सौ, तो दो सौ करड़ी में छह वर्ग सेंटीमीटर यानी सेंटीमीटर का स्क्वायर। अब करड़ी में छह यहाँ पे इतना आ गया। उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। हम चाहें तो करड़ी में छह का मान रख लें, या अगर आपके आंसर में करड़ी में छह के रूप में आया होगा तो उसकी उसी रूप में निकाल लेंगे। तो यह तो हमें एक त्रिभुजाकार टुकड़े का क्षेत्रफल प्राप्त हुआ। तो ऐसे ही एक ही रंग के पांच त्रिभुजाकार टुकड़े का क्षेत्रफल तो क्या कर देंगे, पांच से गुणा कर देंगे। तो यहाँ लिखेंगे एक ही, अब देखिए पांच का पूछ रहा है, एक का हम निकाल लिए हैं तो हम क्या कर देंगे, यहाँ पे एक ही रंग के पांच त्रिभुजाकार टुकड़े का क्षेत्रफल, क्योंकि दो विभिन्न रंगों के कपड़े हैं और दस त्रिभुजाकार टुकड़ों को सीकर एक छाता बनाया गया है, तो यहाँ पे पांच त्रिभुजाकार का हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे पांच गुणे दो सौ करड़ी में छह गुणा कर लेंगे तो पांच सौ, दो सौ में पांच का गुणा होगा तो क्या हो जाएगा, एक हजार हो जाएगा। एक हजार करड़ी में छह वर्ग सेंटीमीटर यानी सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि इसमें दो विभिन्न रंग के त्रिभुजाकार टुकड़े लगाए गए हैं तो टोटल दस है। तो हम मान लेते हैं कि यहाँ पे, यहाँ पे पांच भाग जो है एक रंग का और पांच भाग दूसरे रंग का होगा। तो अब दूसरे रंग के पांच त्रिभुजाकार टुकड़ों का क्षेत्रफल भी इसी के बराबर हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि इसी में फिर पांच का गुणा करेंगे तो आंसर यही आएगा। यहाँ पे लिखेंगे दूसरे, तो अब यहाँ पे दूसरे रंग के पांच त्रिभुजाकार टुकड़े का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, एक हजार करड़ी में छह। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यही दोनों आपका आंसर हो जाएगा, यह और यह आपका आंसर हो जाएगा। और उम्मीद करते हैं कि प्रत्येक प्रश्न आपको अच्छी तरह समझ में आया होगा स्टूडेंट्स। बाकी के बचे हुए प्रश्नों को स्टूडेंट्स अगली वीडियो में कंप्लीट करेंगे। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों तक शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि यहाँ पे सभी चीजें लगातार आपको चैप्टर वाइज बिल्कुल आसान भाषा में मिल रही हैं। धन्यवाद स्टूडेंट्स, जय हिंद, जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।